ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रतंत्र क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। ये वो श्लोक है जो स्वतंत्र veersavarkar जेल के अंदर हमेशा मंत्र की भांति जपते थे। इस मंत्र का जप करते veersavarkar के जीवन का हर क्षण और शरीर का हर कण तप और तितिक्षा में परिवर्तित होता था। काला पानी में अंग्रेज सरकार ने उन पर क्रूर अत्याचार किए। सुबह छः बजे से शाम छः बजे तक कड़ी मेहनत करवाई जाती थी। उन्हें नारियल तोड़ने के लिए दिए जाते थे और नारियल तोड़ते हुए उनके हाथों से खून निकलने लगता था। और आपको सुनकर बहुत हैरानी होगी कि कोहलू में बैलों की जगह veersavarkar और देशभक्तों को जोता जाता था और रोज तीस पौंड तेल निकलवाया जाता था। और अगर तीस पौंड से कम तेल निकला तो उन्हें कोड़ों की सजा दी जाती थी और उनका तेल तोलते वक्त जानबूझकर गिरा दिया जाता था, जिससे तीस पौंड पूरा ना हो सके और उन्हें पूरी रात फिर से तेल निकालना पड़े और कोड़ों को सजा मिले। बग्घी पर घोड़ा उपलब्ध ना होने पर उन्हें घोड़ों की जगह जोता जाता था और उनकी गर्दन पर बहुत भारी लोहा लटकाया जाता था और हाथ पैरों की बेड़ियाँ ऐसी होती थी कि भागना तो दूर, उन्हें चलने में भी तकलीफ होती थी। सजा के तौर पर जूट का बोरा पहनाया जाता था, जिससे रगड़ लगकर शरीर से खून निकलने लगता था। जब भी किसी क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी जाती थी तो सभी क्रांतिकारी को दिखाया जाता था ताकि वह दृश्य देखकर उनका मनोबल टूट जाए। खाने के लिए उन्हें जंग लगे बर्तन में चावल का पानी, दाल जिसमें दाल से ज़्यादा कंकड़ होते थे और उबली हुई घास जिसमें कीड़े होते थे, उन्हें खाने के लिए दिया जाता था। और उन्हें उस जंग लगे बर्तन को धोने की भी इजाज़त नहीं थी। उन्हें पूरे दिन में केवल दो गिलास पीने के लिए पानी दिया जाता था। और इतनी दर्दनाक यातनाएं सहते सहते कई क्रांतिकारियों ने दम तोड़ दिए और कईयों ने फांसी लगा ली। सोचिए कैसे दर्दनाक यातनाएं दी जाती होंगी कि क्रांतिकारी आत्महत्या कर लेते थे। इतने सब के बावजूद veersavarkar इसी कोशिश में लगे रहे कि किसी का हौसला ना टूटे और सभी क्रांतिकारी जेल से बाहर निकलकर भारत माँ को आज़ादी दिलाने में फिर से जुट जाए। veersavarkar साम, दाम, दंड, भेद किसी भी नीति से बाहर आकर भारत माँ को आज़ाद करवाना चाहते थे। वह श्री कृष्ण, वीर शिवाजी और गुरु गोविंद सिंह जी से प्रेरित थे। इसीलिए अपनी कूटनीति और दूरदर्शिता को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ब्रिटिश सरकार को जेल की यातनाओं की वास्तविकता के बारे में बताया, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने उनकी बात को तोड़ मरोड़ कर क्षमा याचना कह दिया। इसी संदर्भ में मैं बहुत ही प्रख्यात वीर रस से ओतप्रोत कविवर विनीत चौहान जी की कुछ पंक्तियां आपके साथ साझा करके veersavarkar के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करना चाहती हूँ। यह क्रांति का सौदागर हर कूचा कूचा है, यह बगावत का दर्जा पूजा से ऊंचा है। कब तक दांतों को पीसेंगे, कब तक मुट्ठी भींचेंगे, कब तक दांतों को पीसेंगे, कब तक मुट्ठी भींचेंगे, कब तक आंखों के पानी से पीड़ा को सींचेंगे। रोज यहाँ गाली मिलती है देशभक्त परवानों को, आजादी के योद्धाओं को, भारत के दीवानों को। जिनके ओछे कद थे वो ही अंबर के मेहमान बने, जिनके ओछे कद थे वो ही अंबर के मेहमान बने, अंधियारों के चारण थे सूरज की प्रतिमान बने। इन लोगों ने भारत का वो बलिदानी पन्ना फूक दिया, इन लोगों ने भारत का वो बलिदानी पन्ना फूक दिया, सावरकर का नाम हटाकर देशभक्ति पर थूक दिया, सावरकर का नाम हटाकर देशभक्ति पर थूक दिया। कोहलू के चक्कर से पूछो उनके पैरों के छाले, कोहलू के चक्कर से पूछो उनके पैरों के छाले, जिसने आजादी के सपने काल कोठरी में पाले। कोहलू में जिसने तेरह साल खपाए हो जुड़ते हुए काला पानी पर। पूरी आजादी के इतिहास में एक ही ऐसा क्रांतिकारी है जिसने अपने जीवन के पूरे तेईस साल जेल के पीछे बिताए हो, वो केवल और केवल veersavarkar है। वो सूरज की प्रथम किरण पर कोहलू पर जुट जाते थे, वो सूरज की प्रथम किरण पर कोहलू पर जुट जाते थे, आजादी के सूरज को वो अपना रक्त चढ़ाते थे, आजादी के सूरज को वो अपना रक्त चढ़ाते थे। जिसने तेरह साल खपाए अपने काला पानी पर, सारे तीरथ न्योछावर उसकी पावन कुर्बानी पर, सारे तीरथ न्योछावर उसकी पावन कुर्बानी पर। सावरकर का चित्र चाहे ना टांगो स्वतंत्र मीने में, सावरकर का चित्र चाहे ना टांगो स्वतंत्र मीने में, सावरकर का चित्र टंगा है हर देशभक्त के सीने में, सावरकर का चित्र टंगा है हर देशभक्त के सीने में। जीवन में चाहे ना जाए आप कोई तीर्थ स्थल, पर एक बार अंडमान निकोबार के वह सेलुलर जेल जरूर जाए, क्योंकि काला पानी द्वीप नहीं बस हिंदुस्तानी तीर्थ है, काला पानी द्वीप नहीं बस हिंदुस्तानी तीर्थ है। आजादी की गंगा लाने वाला एक भगीरथ है, आजादी की गंगा लाने वाला एक भगीरथ है। राष्ट्रवाद की भावना से भरी हुई veersavarkar की पुस्तकें प्रकाशित होने से पहले ही ब्रिटिश सरकार द्वारा जब्त कर ली जाती थी। इनकी कविताएं सिर्फ पुस्तकों का हिस्सा बनकर ही नहीं रही, बल्कि दीवारों पर भी लिखी गई। जब veersavarkar सेलुलर जेल में कैद थे, तब उन्होंने अपनी कविताएं कोयले से जेल की दीवारों पर लिखी, जो आज भी वहां मौजूद है। बलिदानी स्वरों की पुकारों को नमन और कोल्हुओं से बही तेल धारों को नमन है। क्रांतिकारियों ने जहां लिखा वंदे मातरम, सेलुलर जेल की दीवारों को नमन है। काला पानी जेल की दीवारों को नमन है, काला पानी जेल की दीवारों को नमन है।
आज की अधिकतर युवा पीढ़ी को यह पता ही नहीं कि स्वतंत्रता पाने के लिए कितने गुमनाम शहीदों ने अपनी आहुतियां दी है। एक नागरिक के रूप में हमें स्वतंत्रता की रक्षा करनी है, इसे बनाए रखना है हमेशा के लिए। और मेरी भी करोड़ों देशभक्तों की तरह तहे दिल से इच्छा है कि veersavarkar को भारत रत्न अवश्य मिले। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। veersavarkar अमर रहे, veersavarkar अमर रहे, veersavarkar अमर।